imransaifi motivational technology में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाली हमारी हर वीडियो आप लोगों को प्राप्त हो सके। दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं गंगा एक्सप्रेसवे के बारे में। गंगा एक्सप्रेसवे के एलाइनमेंट के मुद्दे पर राजनीति क्यों हो रही है? 27 अगस्त को मेरठ प्रयागराज गंगा एक्सप्रेसवे के नए एलाइनमेंट को सूचना यूपीडीए की वेबसाइट पर जारी हुई। इसके बाद जिले के खरखौदा किठौर क्षेत्र के पंचायतों से जुड़ी जनप्रतिनिधियों की राजनीति तेज हो गई। जिले में पहले 32 गांव का एलाइनमेंट था, जो कि दिल्ली मेरठ एक्सप्रेसवे के काशी से प्रारंभ होना था। कंसल्टेंट की स्टडी रिपोर्ट में उसे पहले हाजीपुर से नया एलाइनमेंट बताया गया, बाद में बिजोली के पास से एलाइनमेंट को फाइनल किया गया। हाजीपुर एलाइनमेंट को लेकर जिला पंचायत सदस्य सतपाल सिंह आंदोलन चला रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ अन्य गांवों के प्रधान और अन्य सदस्य जुड़े हुए हैं। अन्य मुद्दों पर अब सभी पार्टियों के लोग आंदोलन में जुटे गए हैं। अचानक धरना प्रदर्शन भी तेज हो गया है। हाईवे एक्सप्रेसवे के मुआवजा आदि को लेकर चल रहा है आंदोलन। जिला पंचायत बीडीसी प्रधान को दावेदारी को लेकर ठोक रहे हैं ताल। उच्च अधिकारियों ने भेजी रिपोर्ट। खुफिया विभाग ने आंदोलन को लेकर उच्च अधिकारियों को रिपोर्ट भेजी है। बताया कि आने वाले समय में अब छोटे छोटे मुद्दों को लेकर भी आंदोलन हो सकते हैं। गांव-गांव में पंचायत चुनाव की तैयारी चल रही है। हर हर मुद्दे पर किसान किसानों ग्रामीणों के बीच लोग पहुंच रहे हैं। ऐसे में प्रशासनिक सतर्कता जरूरी बताई गई है, क्योंकि अगर इस चीज़ को सावधान नहीं देखा गया तो आगे चल के छोटे छोटे मुद्दों पर भी जो है आंदोलन किया जा सकता है। इसलिए जो है जल्द से जल्द जो है सरकार ने जो है इस एक्सप्रेसवे का जो है निर्णय लिया है और निर्णय लेने के बावजूद इसको जो है बिजोली से स्टार्ट पॉइंट कर दिया गया है और बिजोली से ही इसका कंस्ट्रक्शन चालू किया जाएगा। उसके बाद में इसको आगे की प्रक्रिया जो है काशी तक इसको बाद में प्रक्रिया जो है शुरुआत की जाएगी।